तेजस्वी यादव का सीबीआई के कार्यालय में सीबीआई के ऑफिसर स्वागत करते हैं और उसके बाद आठ घंटे पूछताछ चलती है। दो शिफ्ट में पूछताछ होती है। तेजस्वी यादव को बीच में सीबीआई के ऑफिसर तीन घंटा पूछताछ करने के बाद खाने के लिए भेज देते हैं और कहते हैं कि अब लंच करके वापस आइए, और पहले राउंड में तीन घंटे तक लगातार पूछताछ चलती है। तेजस्वी यादव जब पूछताछ समाप्त होने के बाद शाम के समय कार्यालय से बाहर निकलते हैं तब मुस्कुराते हुए बाहर निकलते हैं, जो दिखाता है, दर्शाता है कि तेजस्वी यादव खुश थे। शायद वे खुश थे कि पूछताछ में उन्होंने अपना पक्ष रख दिया है और अपना पक्ष उन्होंने इतने सही तरीके से रखा है कि सीबीआई भी इस बात को मान ले कि हाँ, तेजस्वी यादव का इसमें कोई दोष नहीं है। आठ घंटे तक तेजस्वी को बिठाकर सीबीआई ने क्या सवाल पूछा, बीच में उनको लंच के लिए घर भेज दिया गया और कई राउंड की पूछताछ में क्या निकलकर सामने आया, आगे सब कुछ बताएंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले तेजस्वी यादव की पूछताछ शुरू होती है। आपको हमने खबर भी बताया था कल कि तेजस्वी यादव दिल्ली पहुंच चुके हैं। वहां पर पूछताछ शुरू होती है, तब तेजस्वी यादव उसके पहले कहकर सीबीआई के पास जाते हैं कि झुकना बहुत आसान है कि हम जाकर चुपचाप झुक जाएं, हम हार मान लें, लेकिन लड़ना मुश्किल है, लेकिन हम लड़ेंगे। और तेजस्वी यादव का यह बोलना स्पष्ट कर देता है कि सीबीआई के सामने तेजस्वी यादव डटकर लड़ेंगे, डटकर खड़े रहेंगे। कल तेजस्वी यादव जब सीबीआई के समक्ष जाते हैं तब सबसे पहले बताया गया कि पहले राउंड में तीन घंटे तक पूछताछ हुई, तीन घंटे तक पूछताछ चलती रही। इसके बाद से सीबीआई के जो अफसर थे उन्होंने तेजस्वी यादव को कहा कि अब लंच का समय हो गया है, आप अपने घर जाइए और लंच करके आइए। इसके बाद सीबीआई के अफसर ने तेजस्वी यादव को छोड़ दिया। तेजस्वी वहां से निकलकर जाते हैं, लंच करते हैं। लंच करने के बाद फिर साढ़े तीन बजे के करीब तेजस्वी यादव सीबीआई के पास आते हैं और इसके बाद फिर दूसरे राउंड की सुनवाई शुरू होती है। वहां पर सीबीआई के अफसर जो है वो सवाल तैयार करके पहले से तैयार था, उन सवालों को तेजस्वी के सामने पढ़ा गया, पूछा गया। तेजस्वी एक एक करके जवाब दे रहे थे। जो कागजात सीबीआई के हाथ में लगा है उन कागजातों को तेजस्वी के समक्ष पेश किया गया, पूछा गया कि इन कागजातों पर आपका क्या कहना है, और तमाम तेजस्वी यादव से कहा जा रहा है कि यह सब कुछ पूछताछ हुआ। अब एक तरफ तेजस्वी यादव से पूछताछ हुई, दूसरी तरफ मीसा भारती से भी लगभग सात घंटे तक पूछताछ हुई, उनसे भी कई शिफ्टों में पूछताछ की गई। मीसा यादव जो कि तेजस्वी यादव की बहन है, उनसे भी इन सारे मामलों को लेकर पूछताछ हुई।
अब तेजस्वी यादव और उनका पूरा परिवार कल आप कह लीजिए कि दिल्ली में मौजूद था। तेजस्वी यादव जब सीबीआई से पूछताछ खत्म हुई तब सीधे अपने पिता लालू यादव के पास गए। लालू यादव के पास वो गए होंगे तब वहां पर बातचीत हुई होगी कि सीबीआई ने क्या कुछ पूछा, तेजस्वी यादव ने किस सवाल का क्या जवाब दिया, और आपस में जैसे परिवार में हमारे आपके बैठकर बातचीत होती है, ऐसे ही एक पिता और पुत्र के बीच बातचीत हुई होगी। राबड़ी देवी भी दिल्ली में थी, मतलब कि तेजस्वी यादव के पीछे उनका पूरा परिवार चट्टान बनकर खड़ा है, जो तेजस्वी यादव की सबसे बड़ी शक्ति है। दूसरी बात, तेजस्वी यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल का एक एक विधायक तेजस्वी यादव के साथ इस परिस्थिति में खड़ा है, जो कि तेजस्वी यादव के लिए दूसरी सबसे बड़ी ताकत है। और इसके बाद तमाम जो विपक्ष के बड़े चेहरे हैं, तमाम आप कह सकते हैं कि तेजस्वी यादव का, जैसे कि उत्तर प्रदेश के समाजवादी पार्टी का घराना, जो अखिलेश यादव का घराना है, कुनबा है बड़ा सा यादव परिवार, आप कह लीजिए कि यूपी का सबसे शक्तिशाली परिवार राजनीतिक तौर पर, उस परिवार में रिश्ते हैं, तो उस परिवार से भी अखिलेश यादव जो कि मुखिया है, वो चट्टान बनकर तेजस्वी यादव के साथ खड़े हैं। कल वो मीसा भारती के घर गए थे, वहां पर जाकर उनसे मुलाकात होती है और यह सब कुछ दर्शाता है कि तेजस्वी यादव के साथ पूरा परिवार, उनकी पूरी पार्टी खड़ी है और यही उनकी सबसे बड़ी ताकत है। और कल जब सीबीआई से पूछताछ के बाद, कई राउंड की पूछताछ के बाद, लगभग आठ घंटे लंबी पूछताछ के बाद तेजस्वी बाहर निकलते हैं तो कहा गया कि वो मुस्कुरा रहे थे और उनका मुस्कुराना दिखा रहा था कि तेजस्वी कितने सकारात्मक हैं, कितने सकारात्मक तौर पर वे सीबीआई कार्यालय से बाहर निकले हैं। और इसके बाद कहा जा रहा है कि शायद तेजस्वी यादव से जो पूछताछ हुई, उन्होंने जो जवाब दिया, कागजात जो दिखाया गया, जो सीबीआई कह रही थी, उन कागजातों पर तेजस्वी यादव ने जो अपना पक्ष रखा, इससे तेजस्वी यादव को एक प्रकार से सकारात्मकता लग रहा है कि वे इस केस में बच जाएंगे या इस केस में उनका कोई रोल नहीं प्रूफ हो पाएगा। अब आगे जो तमाम जानकारी आएगी, जो केस में आगे सुनवाई होगी, कार्रवाई होगी, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन फिलहाल कल आठ घंटे की लंबी पूछताछ, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम जानकारी के लिए आप Janta Junction के साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीयूष खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।